परिवारवाद पे आप बोलने लग गए।
एक मिनट,
कंफ्यूजन तो यही है, अभी तक आप बजरंग बली पर थे।
ये क्या है, ये क्या है?
मैंने आपसे सवाल पूछा, मैंने आपसे सवाल पूछा कि आपके नेता आप क्यों कह रहे हैं कि मैंने 80 मंदिर बनवा दिए?
bajrang dal का प्र... अमीश जी, अमीश जी,
एक कह रहा है, एक कह रहा है, एक कह रहा है कि सत्ता में आए तो मंदिर बनवाएंगे। आप कहते हैं बीजेपी विकास की बात नहीं करती, आप तो खुद कह रहे हैं कि हम सत्ता में आए तो मंदिर बनवाएंगे। सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी, बीजेपी को इस चुनाव को जहां लेके जाना था कांग्रेस कह रही है वहीं लेके जा रही है, लेकिन कांग्रेस डंके की चोट पे कह रही है कि हमने कुछ गलत नहीं कहा। तो क्यों देश के प्रधानमंत्री को ऐसा बोलना पड़ा? क्यों देश के गृह मंत्री को ऐसा बोलना पड़ा? क्यों देश के, क्यों, क्यों आपकी पार्टी के अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा को ऐसा बोलना पड़ा?
देखिए, आपने जब प्रश्न पूछा था तो ये बजरंग बली पे जवाब ही नहीं दिए थे, बाकी सब कुछ बोल गए थे, यानी हनुमान जी का नाम नहीं आया था, क्योंकि क्या कहा गया, भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे, तो महावीर का नाम आ ही नहीं पा रहा था मुंह पे, बड़ी मुश्किल लगी आपको इनका नाम यहां तक लाने के लिए। अब मैं कहना चाहता हूं कि यह विषय जानते हैं क्या है, यह विषय क्यों महत्वपूर्ण है। पहली बात, हम विषय को लाए क्या? पीएफआई और bajrang dal की तुलना, एक होता है कहा नहीं लिखा, और एक होता लिखा नहीं शपथ पत्र में लिखा। इससे ज्यादा तो उनके कुत्सित मन के भाव की अभिव्यक्त नहीं हो सकती। और मैं युवा पीढ़ी को यह भी बताना चाहता हूं, हनुमान जी का इंपॉर्टेंस जानते क्या है? मैं एकदम ऑब्जेक्टिव बात कर रहा हूं। पूरब में जाइए, एक देश है कंबोडिया, उसने छह डाक टिकट इशू किए थे हनुमान जी के नाम पे पिछले तीस चालीस पचास वर्षों में। पश्चिम में जाइए, होंडुरास एक देश है लैटिनी अमेरिका में, वहां जाके पता करिए, वहां कहते हैं कि there is a monkey god, lost city of monkey god, जाके नेट पे चेक करिएगा। वो माना जाता है कि वहां पे हनुमान जी के बेटे का राज हुआ करता था कभी, क्योंकि वहां के लोग, बड़ी विचित्र बात है, उसको वायु का पुत्र भी मानते हैं और मंकी को गॉड भी मानते हैं। अब इसके बाद आप समझ लीजिए कि क्या व्याप था। परंतु ये आकर जिस चीज को कहने का प्रयास कर रहे हैं, अभी आपने रामचरितमानस की चौपाई सुनाई थी, तो हनुमान जी तो पहचान लेते हैं कि कौन व्यक्ति सज्जन है और कौन दुर्जन है। रामचरितमानस की चौपाई है, स्वामी जी को पता होगा, वो कहते हैं यह सन हठ करिहो पहचानी, साधु ते होए ना कारज हानि। मगर जिन लोगों के मन में सिर्फ पाप ही भरा हो, उनकी तामसी वृत्ति की तरफ जानते कैसे प्रवृत्ति होती है? सहज पाप प्रिय तामस देहा, यथा उलूक ही तम पर नेहा। मतलब उनकी पाप वृत्ति जिनके मन में होती है, तम के प्रति उनकी वैसी रुचि होती है जैसे शब्दशः न लिया जाए, उल्लू स्वतः अंधकार की तरफ भागता है, वैसा ही प्रवृत्ति इन लोगों में नजर आ रही है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं, और अब एक फैक्चुअल बात कह दूं, ये बताइए, स्टेट गवर्नमेंट बनने जा रही है, आप प्रतिबंध लगा सकते हैं क्या? जो अधिकारी में नहीं है उसका दावा किए दे रहे हैं और कह रहे हैं पीएफआई पे, उस पर तो लगा लगाया है। मतलब आप इससे समझ लीजिए कि कितना धोखा देने की बात करते हैं। पीएफआई पे लगा लगाया, कहते हैं हम लगाएंगे।
ये, ये जी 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 जी
अब एक लाइन और कह दूं, और bajrang dal पे यह प्रतिबंध लगाने की बात नहीं करते, लगा चुके हैं और अदालत की चौखट पर औंधे मुंह गिर चुके हैं।
विवादित ढांचा गिरने के बाद, एक लाइन कह दूं, विवादित ढांचा गिरने के बाद 10 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को इन्होंने बजरंग दल और संघ दोनों पे प्रतिबंध लगाया था।
1992 में लगा, 1992 में लगाया। जी जी जी
नियम यह कहता है कि 90 दिन के अंदर ट्रिब्यूनल में इनको सारे के सारे फैक्ट कोर्ट के सामने रखने पड़ते हैं, पर 4 जून उन्नीस सौ तिरानबे को वो खारिज हो गया बाहरी ट्रिब्यूनल के द्वारा। और जाके पढ़ लीजिएगा, 18 जून तिरानबे को जब उसकी डिटेल रिपोर्ट आई, पेज नंबर 71 पे लिखा है, कोई सबूत सरकार दे ही नहीं पाई कि कोई एंटी नेशनल, कोई एंटी सोशल एक्टिविटी थी। क्यों? ध्यान रखना चाहिए, हनुमान जी की पूंछ से भी जिसने खिलवाड़ करने की कोशिश की उसकी भी लंका लग गई थी। आपके साथ क्या होगा विचार करके चलिए।
जी, ये, ये जो बात, ये जो, ये जो बात सुधांशु त्रिवेदी कह रहे हैं, आपके नेता ने, आपके नेता ने बोला, आचार्य प्रमोद कृष्णम ने बोला, अभी तो जहर, अभी तो सांप हमारे गले में था, ये हनुमान जी की पूंछ को क्यों आग लगा दी? ये आपके नेता ने बात बोली है, ये आपके नेता ने बात बोली आचार्य प्रमोद कृष्णम ने। उन्हें बोला सांप गले में पड़ा था, हनुमान जी की पूंछ को क्या आग लगा दी? और आप सब, सबको पता है, आपको पता है ना, हनुमान जी की पूंछ में जब आग लगी थी तो क्या हुआ था? लंका ध्वस्त हो गई थी। तो कांग्रेस ने, तो कांग्रेस ने हनुमान बजरंग बली की पूंछ में क्यों आग लगाई, बकौल कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम।
आप जान, हनुमान जी की पूंछ में आग इसलिए लगाई, आप जानते हैं लंका कुबेर की थी और कर्नाटक में कुबेर की करप्शन की सत्ता जो स्थापित है, उस अधर्मी सत्ता को हटाने के लिए धर्म के प्रशस्त मार्ग पर चलना चाहते हैं।
तो आप मान रहे हैं हनुमान जी की पूंछ में आग लगाई आपने?
ये क्या है? ये ये क्या है? ये क्या है?
आप मान रहे हैं हनुमान जी की पूंछ में आग लगाई आपने?
हमने नहीं लगाई, भारतीय जनता पार्टी ने लगाई।
तो अभी आपने खुद बोला।
आपने कहा ना भारतीय जनता, ये क्या है? ये कह रहे थे अभी कि सरकार नहीं लगा सकती। अरे प्रधानमंत्री जी, भगवान प्रभु श्री राम के नाम पर जो राम के, ये राज्य ऑफिशियल गजट गोवा सरकार का है, उसका नोटिफिकेशन है।
अरे राज्य सरकार नहीं लगा सकती भाई, आप राज्य सरकार लगाने जा रहे हो।
इसने श्री राम सेना पर प्रतिबंध लगाया प्रधानमंत्री जी। तब आप देश के सामने नहीं आए कि अक्षम अपराध है, मैं क्षमा चाहता हूं लोग, देश के लोगों से। प्रधानमंत्री जी तब नहीं आते तो कम से कम 8 फरवरी 2023 को देश के सामने आ जाते। ये क्या किया?
जवाब, जवाब, ये बात, ये कांग्रेस सवाल लगातार उठा रही है कि श्री राम सेना पे भी तो बैन लगा था।
एक मिनट अमित जी, इतनी देर तक अगर अवसर देते, एक मिनट अमित जी, एक मिनट अमित जी, ये क्या है प्रधानमंत्री जी?
जी जी, good point, let him answer.
किसके नाम नोटिस है ये? बजरंग बली के नाम नोटिस प्रधानमंत्री जी ने जारी कर दिया। 8 फरवरी 2023 को कहा, बजरंग बली आपने हमारी मध्य उत्तर रेलवे की भूमि पर अतिक्रमण करके मंदिर बना लिया है, अगर बजरंग बली आपने 7 दिन में यह मंदिर नहीं हटाया तो इसका हर्ज और कर्ज आपको चुकाना पड़ेगा। इतना बड़ा पाप भगवान प्रभु श्री बजरंग बली के नाम से और भगवान श्री राम के नाम से, और प्रधानमंत्री जी आपके आश्रय में यह नोटिफिकेशन लगातार बढ़ता जा रहा है, इसका उत्तर दीजिए क्या राज्य सरकार को।
जवाब, जवाब, लेकिन, लेकिन
और दूसरी बात,
जी, लेकिन, लेकिन देखिए, बीजेपी रफू करती हुई नहीं दिख रही, आ, रफू आप करते हुए दिख रहे हैं, आपके नेता ये सब बोल रहे हैं, आपके नेता कह रहे हैं कि हमने 80 मंदिर बनवा चुके हैं, हम एक और मंदिर बनवाएंगे, सत्ता में आएंगे। तो पॉइंट ये है, जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं। कांग्रेस को लग रहा है कि बजरंग दल पर बैन लगा के चुनाव जीता जा सकता है।
अमीश भाई, हमारा रिक्वेस्ट है, हमें भी वैसा ही समय दीजिएगा।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
मैं आ, दो बात कहना चाहता हूं। बजरंग दल पर बैन का दिन आपने देखा था कौन सा था?
मंगलवार।
मंगलवार।
आप बजरंग दल bajrang dal पर बैन कीजिए, मगर आप समझते हैं कि स्वर्ग में देवता भी उन लोगों का अभिनंदन करते हैं जो प्रतिदिन हनुमान का वंदन करते हैं।
विनाश काले विपरीत बुद्धि।
प्रतिदिन। आप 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 समझ नहीं पाते हैं। <clears throat> पहले राम इज नॉट एग्जिस्ट, उसके बाद सेतु को लेकर के क्या चर्चाएं चली, आपने गूगल पर पढ़िएगा, मेरा बहुत कहना संभव नहीं। उसके बाद अब हनुमान। अच्छा, फिर मुझे समझ ये नहीं आता सिर्फ मेरी ही संस्कृति क्यों? एक अभय भाई ने कहा कि हनुमान जी को नोटिस गया, ऐसे कम से कम नहीं तो दस मंदिर रोड पर बने हुए थे, रेलवे की जमीन पर बने हुए थे, उनको हटा दिया गया।
मंदिर भगवान के नाम से नोटिस है महाराज, महाराज माफ कीजिएगा, नहीं
सुनिए पहले, पहले दादा सुनिए, पहले मुझे बोलने
आपके
नहीं नहीं,
देखिए।
बीच में नहीं बोले।
modi जी ने बजरंग बली के नाम पर नोटिस जारी कर दिया।
<clears throat> आप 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 रोचक सोच नहीं दादा, हम सुनिए।
आज श्री श्री रामलला खुद थे मुद्दई,
भगवान बजरंग बली के नाम पर नोटिस,
<clears throat> आप
अदालत में खड़े रहे थे, श्री राम के नाम
उनका हाथ से नाम लिखकर नोटिस
अमीश भाई बोलने दीजिए,
जी
जारी
मुकदमा दर्ज किए
this is
जी,
कर दिया।
not fair.
अब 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 अभय दुबे, आप
रामलला के नाम मुकदमा दर्ज किए थे कि नहीं?
हाथ हाथ
सुनिए,
और आपके वकील खड़े होते थे उनके खिलाफ जाके,
नाम लिखकर हाथ से।
जी जी
इंपॉर्टेंट होता था कि रामलला हाजिर हो, रामलला हाजिर हो, तब दिल पर नहीं होता था,
और उधर से हाजिर होते थे कपिल सिब्बल
जी जी जी
तब दिल पर नहीं।
वकील का चोला ओढ़ के, और फिर कहते हैं 2019 के बाद करवाना चुनाव।
जी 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 एक एक सुधांशु, सुधांशु तीस सेकंड दीजिए।
मैं जब रामलला को बुलाया जाता था तब शायद किसी के हृदय पर कुठाराघात नहीं होता था। सेवा, सुरक्षा और संस्कार जिस संगठन का देह वाक्य है, उस संगठन से इतनी नफरत क्यों? आप अभी पीछे दो दिन बारिश रही, इधर भी रही होगी, मगर उधर उत्तराखंड देवबंद में बहुत बारिश थी। लोगों को पन्नी बांटते फिर रहे थे ये लोग। एक bajrang dal का ही एक छोटा सा कार्यकर्ता है, नाम है उस लड़के का मोंकित, आकर क्या कहता जानते हैं? बोले महाराज जी आपके सामने रोज देखिए, कभी अनाज बांटते हैं, कभी किसी की मदद करते हैं, और सोचिए कहां कह रहे हैं कर्नाटका में क्या हम आएंगे तो बैन कर देंगे, और बोले कि हम पीएफआई जैसे हैं। आप किसी बच्चे का नाम किसी से जोड़ें तो वो पीएफआई जैसा है जो सैंतालीस में कहता है कि हम लोग गजवा हिंद करेंगे या इसको इस्लामिक राष्ट्र बनाएंगे। आप उससे bajrang dal की तुलना कर रहे हैं। मैं एक बात,
आप आप, आप नॉर्मली क्रोधित नहीं होते, आज क्रोधित नजर आ रहे हैं।
मैं मुझे दुख इस बात का होता है क्योंकि bajrang dal के लोगों को जुड़ा देखता हूं, अपने साथ काम करते देखता हूं। एक बात छोटी सी कहूं, बुरा मत मानिएगा कि तुम्हारे पांव के नीचे जमीन नहीं, गजब यह है कि फिर भी तुम्हें यकीन नहीं। करते रहिए जो करना है, मगर एक बात याद रखिएगा, यह मैंने इसलिए कहा कि एक मेरा ही देवता, आमिर खान पिक्चर बनाए तो मेरे देवता पर, राम का नाम बदनाम करे तो मेरा देवता, कृष्ण अगर जो जन्म, कृष्ण जन्मभूमि पर आज भी मुकदमा चल रहा है, काशी में आज भी मुकदमा चल रहा है, आप कहते क्रोधित क्यों हो?
ये क्यों कहा आपने?
आप मजाक नहीं करते मेरे साथ।
जी शदाब चौहान, शदाब चौहान, असद ओवैसी ने बोला कि अगर जय बजरंग बली का नारा लगा के लोग वोट डालेंगे तो अल्लाह अकबर का नाम लगा, अल्लाह अकबर का नारा भी लगा के वोट डालेंगे। ऐसा नहीं है कि असद ओवैसी ये पहली बात बोल रहे हैं, वो तो एनकाउंटर्स में भी हिंदू मुसलमान करते हैं। अनिल दुजाना को मारा गया है एक दिन पहले, एक दिन पहले अनिल दुजाना का एनकाउंटर हुआ है, किसी ने उसका धर्म नहीं देखा, किसी ने उसका धर्म नहीं देखा। मैं आपसे जानना चाहता हूं, कांग्रेस पार्टी पहले bajrang dal पर बैन लगाने की बात करती है और फिर कहती है कि अस्सी बजरंग बली के मंदिर उनके अध्यक्ष कहते हैं हमने मैंने बनवाए हुए हैं, सत्ता में आएंगे तो मंदिर बनवाएंगे। क्या कहेंगे इस कहानी को आप?
सबसे पहले बजरंग दल के ताल्लुक से मैं यही कहूंगा कि जो ऑर्गेनाइजेशन के लोग नांदेड़ में बॉम्ब बनाते हुए मारे गए, उसके बाद 2003 बॉम्ब ब्लास्ट में वो इन्वॉल्व थे, ये जानकारी मिली। ऊना के केस में ये लोग शामिल थे, हाथरस और क्रिश्चियंस को के साथ अपराध करने में, राजस्थान में ये लोग मारे दो लोगों को। जो ऑर्गेनाइजेशन हथियार लहराकर इस तरह की रेडिकलाइज्ड एक्टिविटी करता हो, उसका समर्थन करने की जरूरत क्या पड़ गई। दूसरी चीज ये कि कांग्रेस का एक अजीब हाल हो चुका है, वो यही नहीं तय कर पा रहे कि आपको जाना किधर है। एक तरफ वो कहते हैं कि हम बैन करेंगे, दूसरी तरफ पलट के कहते हैं कि हम जो है राजस्थान और छत्तीसगढ़ में उस ताल्लुक से बात नहीं करते हैं। स्टेट और नेशनल गवर्नमेंट की जहां बात आती है, या तो आप एक तरफ रहिए, कभी आप सॉफ्ट हिंदुत्व की तरफ जाते कह रहे हैं मैंने मंदिर बनवाया। ये जमहूरियत है, लोकतंत्र है, या वोट पड़ना चाहिए शिक्षा स्वास्थ्य पर। आपके नेता पहले तो कह रहे हैं बैन करेंगे, फिर कह रहे हैं मंदिर बनवाएंगे, ये करेंगे। मैं कहता हूं जिस तरह से बजरंग दल और हनुमान जी का कोई संबंध नहीं, उसी तरीके से आईएसआई और इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं। ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। हनुमान जी को ड्रैग करके प्रधानमंत्री जी हनुमान जी का अपमान कर रहे हैं। बजरंग दल एक, एक वो ऑर्गेनाइजेशन है, बिल जो भी ऐसी एक्टिविटी करेगा, बॉम्ब बॉम्ब बनाते हुए मारे गए ना 2006 में, जो
आप आईएसआईएस से बजरंग दल को कैसे कंपेयर कर सकते हैं? कैसे कर सकते हैं आप आईएसआईएस और बजरंग दल का कंपैरिजन? आपने कितने वीडियो देखे गर्दन काटते हुए बजरंग दल को किसी की और फोटो दिखाते हुए?
राजस्थान के, हाँ बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं आपको।
सेक्स स्लेव्स कितने बनाते हैं?
नहीं नहीं, आप आप सुन लीजिए, सुन लीजिए।
अरे बजरंग बज, बजरंग bajrang bali, bajrang dal bajrang bali के भक्तों का है, दल है।
नहीं हनुमान जी, नहीं नहीं, हा, अगर हनुमान जी के भक्तों का होता, हनुमान जी के भक्तों का होता ये बॉम्ब ना बनाते, हनुमान जी के भक्तों का होता राजस्थान में ना मारते, क्रिश्चियनों पे हमला ना करते, और जो इस तरह की हरकत करेगा वो आईसिस के कुत्तों के बराबर माना जाएगा उसकी हरकतों से।
सुधा जी नहीं, ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा जो जो आप बातें बोल रहे हैं। ये बातें तो कांग्रेस भी नहीं बोल रही है। सुधांशु जी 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 एक ओके
ये किस आधार पे बोल रहे हैं? 2006 में हुआ था, 14 तक कोई चार्जशीट तो बताइए, मुकदमा कोर्ट करिए, चार्जशीट कोर्ट करिए।
2006 सुन लीजिए,
हवा में बोल रहे हैं,
शांत रखिए आप।
बॉम्ब बनाते हुए मारे गए नहीं मारे गए?
हवा में कौन पकड़ा गया, कहां?
आप बोलिए ना, नहीं मारे गए, नहीं मारे गए नांदेड़ में। नांदेड़ में 2006 के अंदर जो दो मारे गए जिनका इंतकाल हुआ, वो बॉम्ब बना रहे थे नहीं बना रहे थे? बताइए, क्या चौदह फरवरी को गुंडागर्दी करते नहीं करते हैं?
सुधांशु का जवाब, सुधांशु का जवाब, Sudhanshu Trivedi, let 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 Sudhanshu Trivedi reply, then Anurag Bhadauria.
ये जो बोल रहे हैं अपनी मनगढ़ंत बात, अगर 2006 में सही था, 2014 तक चार्जेस तो फ्रेम दिखाइए, तब तो सेकुलर गवर्नमेंट थी। काहे चार्जेस फ्रेम नहीं है? क्योंकि मनगढ़ंत चीजों के चार्जेस फ्रेम होके नहीं आते हैं कोर्ट में, इसलिए मैं बताना चाहता हूं।
ये आ, अगर अगर समय से सब कुछ फ्रेम होता ना तो शायद प्रधानमंत्री जी अमित शाह जी भी आज कहीं और होते। फ्रेम नहीं कर पाए ये लोग,
ओ
ओ
फ्रेम नहीं कर पाए ये लोग।
सही फ्रेम
क्या बोल दिया आपने?
ये ये हाँ।
क्या बोला, सुनिए, फ्रेम किया था और कोर्ट का जो जजमेंट है अमित शाह जी के बारे में जाके नेट पे चेक करिए, उसमें लिखा है कि यह पॉलिटिकली मोटिवेटेड केस था।
बड़ी
यह होता है फ्रेम करने का अंदाज।
बड़ी बड़ी टीस है, बड़ी टीस है कि ये अमित शाह और modi तब निपटे क्यों नहीं, इन्होंने इन्होंने हमें निपटा दिया।
वैसे एक बात बताएं,
बड़ी टीस है। ये बजरंग बली का जो पूरा चैप्टर कांग्रेस ने खोला, सुनने में आ रहा है समाजवादी पार्टी बहुत ज्यादा परेशान है। वो कह रही है निकाय चुनावों में हमारा क्यों बोरिया बिस्तर बांधना चाह रहे हो आप लोग, जो इतना पूरा मामला वहां लेके आए। समाजवादी पार्टी बोलने से भी बच रही है इस विषय ऊपर। आपकी पार्टी में इंस्ट्रक्शन जारी किया है कि कुछ भी बोलना, लेकिन ये bajrang dal के चक्कर में मत फंसना, जो कांग्रेस का हाल है वो हो जाएगा तुम्हारा।
देखिए, मैं तो मैं तो मैं तो दो लाइन कहूंगा, मुझे लगता है सबके समझ में आ जाएगी।
ऐसा है क्या?
दिलों में उल्फत संभाल के रखना, ये इबादत संभाल के रखना। लोग नफरत संभाले बैठे हैं, आपको मोहब्बत संभाल के रखना। ये लोग जो नफरत की बात करते हैं, आपने देखा हमारे स्वामी जी बहुत तेज गुस्साए, कपने लग गए, लेकिन जालौन की बेटी पे नहीं कपे, नहीं कपे हथरस की बेटी पे, नहीं कपे माँ बेटी जिंदा जल गई कानपुर में, नहीं कपे। मैं पूछना चाहता हूं, बेटी कोई भी हो, किसी जात की हो, किसी धर्म की हो, बेटी हिंदुस्तानी है। जब वो बेटी के साथ अन्याय होता है तो कप कपी ऐसे ही हर किसी के लिए आनी चाहिए। कप कपी सिर्फ एक बात के लिए आएगी, ठीक नहीं है। सुधांशु जी भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं, इतने बच्चे यहां पे बैठे हैं, इनके घर में इनके माँ बाप भी सुबह से लेकर शाम तक फीस भरते हैं, बच्चों को पढ़ाई करते हैं कि बच्चा पढ़ेगा तो उसको नौकरी मिल जाएगी। क्या इसके बारे में 40 मिनट में एक बार भी चर्चा हुई? उन्नीस सौ बानवे में चलेगा, उन्नीस सौ इक्यानवे में चले गए, या बच्चे बैठ कर रहे हैं 2023 में मुझे क्या दोगे बताइए, इसके बारे में चर्चा नहीं। 2014 में जो वादे किए थे उसके बारे में कोई बात नहीं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या मैं कर रहा हूं?
आपने तो करी थी 2022 में बात, नतीजा क्या आया?
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप हम हार जाएं मुझे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मेरा एक्सप्रेस वे बना हुआ आज भी है।
2022 में आपने इनके वादों की बात करी थी, क्या नतीजा है?
हम हार जाए मुझे कोई दिक्कत नहीं, मेरा मेट्रो बना हुआ आज भी बच्चे चलते हैं उस पर। हम हार जाए मुझे कोई दिक्कत नहीं है। हंड्रेड डायल हमने पुलिस सिस्टम को मजबूत करने के लिए बनाया है। हम हार जाए मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लैपटॉप मैंने बच्चों को दिया था। हम हार जाए मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आज देखिए एम्बुलेंस गांव-गांव में जाता है।
जी जी, आप कह रहे हैं हार जाए कोई दिक्कत नहीं है, बड़ी अच्छी बात बोली अभी आपने, अभी आपने बहुत अच्छी बात बोली।
सवाल यह है,
हार जाए आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपने अतीक को बनाया। हार जाए आपको कोई दिक्कत नहीं है, मुख्तार को बनाया। हार जाए कोई दिक्कत नहीं है, आजम को बनाया। हार जाए कोई दिक्कत नहीं है, भू माफिया बना दिया। हार जाए कोई दिक्कत नहीं है, हार जाए कोई दिक्कत नहीं है।
नहीं बोला, आप नैरेटिव चेंज कर दो, आप narrative change कर दो,
Okay okay okay
इन्होंने
कमाल है।
okay, Sudhanshu Trivedi, Sudhanshu Trivedi,
कहा, जब इनके नेता ने कहा था कि लड़कों से गलती हो जाती है तो हाथ कांपे थे कि नहीं?
कहा था, था, हाँ,
जिस समय अतीक अहमद को टिकट दे रहे थे तो हाथ कांपने चाहिए थे, मुख्तार अंसारी को सांसद बना रहे थे तो हाथ कांपने चाहिए थे।
अच्छा, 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 अच्छा,
परंतु इतना ही नहीं, इतना ही नहीं,
देखिए देखिए,
अरे मैं
जब
मर्यादा मर्यादा मर्यादा,
अच्छा
ये बोला था, जब उन्होंने ये बोला था कि मैं इससे ज्यादा क्या कर सकता था कि मैंने 16 हिंदू मरवा दिए थे और
आपको मौका दूंगा मैं।
अब मैं बोलूं?
40 मर जाते तो गम नहीं था, तो हाथ कांपा था कि नहीं?
व्यूअर्स रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार एक और बड़ी खबर के साथ आर पार।